नमस्कार, आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग न्यूज़ और मैं हूं विकास शर्मा। विधानसभा चुनाव से पहले बिहार की राजनीति में नए नए समीकरण देखने को मिल रहे हैं। ताज़ा उदाहरण हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा का है, जिसके महागठबंधन से अलग होने की बात चल रही है। कहा जा रहा है कि उनके नेता ने nitish kumar से अपनी आगे की बातचीत शुरू भी कर दी है। तो आइए एक नज़र डालते हैं जीतन राम मांझी की इस पॉलिटिक्स पर। सूत्रों के मुताबिक जीतन राम मांझी की ओर से लगातार nitish kumar से एक मुलाकात का इंतजार किया जा रहा है। कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाने को लेकर मांझी पिछले एक वर्ष से राजद से नाराज चल रहे थे। जीतन राम मांझी की ओर से लगातार अल्टीमेटम देने के बाद भी राष्ट्रीय जनता दल यानी आरजेडी के रुख में कोई परिवर्तन नहीं होने पर उन्होंने ऐसा फैसला लिया है। 2019 के लोकसभा चुनाव में मिली करारी हार के बाद से जीतन राम मांझी राजद पर सवाल खड़े करने लगे थे। वे लोकसभा चुनाव में महागठबंधन को मिली करारी हार के लिए कहीं ना कहीं राजद को जिम्मेदार मानते हैं। उनका कहना था कि कोऑर्डिनेशन कमेटी का गठन हो गया होता तो यह करारी हार नहीं मिलती। मांझी ने लोकसभा चुनाव से पहले ही कोऑर्डिनेशन कमेटी की मांग की थी ताकि सभी फैसले साथ में लिए जा सकें और एक मंच महागठबंधन के सभी घटक दल भी वहां पर मौजूद हों, पर इस कमेटी का अब तक कुछ नहीं हुआ। मांझी इससे ही खफा होकर महागठबंधन छोड़ एनडीए में शामिल हो रहे हैं। अब देखना यह है कि इस साल के अंत में होने वाले बिहार विधानसभा चुनाव में मांझी nitish kumar को कितना फ़ायदा पहुंचा सकते हैं।